देश के प्रधान मंत्री की 20 लाग करोड रुपय की आर्थिक पैकेज की गोशना का हर वर्ग ने स्वागत किया है लोगों ने कहा कि कोरोना महामारी की वजह से देश में आई अस्थिरता को पाठने में ये सकारात्मक पहल है खास कर किसान, मजदूर और चोटे व्यापारियों ने आत्म निर्भर भारत अभियान को सही वक्त में उठाया गया सही कदम बताया है विशुव्यापी कोरोना महामारी की वजह से हरक्षेतर में आये ठहराओ को समाने करने के लिए देश के प्रधान मंत्री द्वारा बीसला करोड की आर्थिक पैकेज की घोशना की गई है जिसका हरवर्ग ने स्वागत किया है लोगों का कहना है कि आत्म निर्भर भारत अभियान से किसान, मजदूरों और छोटे व्यापारियों को प्रोटसाहन मिलेगा खेतों में क्रिशी कारे में जुटी महिलाओं ने प्रधान मंत्री द्वारा उठाये गए कदमों की सरहना की और बताया कि देश के विकास और स्थाइत्व के लिए भागिदारी निभाएंगे उन्होंने किसानों से भी आहवान क्या है कि वे खेती को बढ़हावा देते हुए अन्ड के रूप में देश को सहीयोग करेंगे सबी किसान लोग है जो अपने अपने खेतों में काम कर रही है काम कर रहे है कल शाम को जो नरेंदर मोदी जी ने संदेश दिया तो उन्होंने पूरे भारत की अर्थ विवस्ता के बारे में हमें बताया जिसमें उन्होंने बीस लाख करोल रुपे की बात रखी शायद इस वज़ा से हमारे पूरे भारत की अर्थ विवस्ता ठीक हो जाएगी पर जो मोदी जी ने शाम को अनौसमेंट की है राहत पैकेज जो दिया है इससे हम बहुत खुश है इससे हमारा हम सबी का सुधार हो सकता है और जिस बीमारी से पूरा देश जूज रहा है हम भी जूज रहे हैं हम भी इसमें सयोग करेंगे प्रधान मंत्री के आर्थिक पैकेज की घोषना की व्यपारी वर्ग ने भी सराहना की है उन्होंने कहा कि इससे ठप पड़ी विकास गतिविथी को बल मिलेगा अर्थिक स्थी थी एक नई दिशा में जो ले आने का प्रयास आदन्य देश के पढ़ान मंत्री ने अंदर भाई मोदी जी ने किया है सिटी चनल के लिए रामपूर से विशेश और नेगी की रिपूर्ट अर्बचत